BDSPL फिल्मों में आने से पहले क्रिकेटर था ये एक्टर, मौत पर अमिता बच्चन भी रो पड़े थे बलेवुड एक्टर मेक मोहन का आज असीवा जन्म दिन है मेक मोहन का जन्म आज ही के दिन साल 1938 को कराची में हुआ था मेक मोहन अधिकतर फिल्मों में विलेन के किरदार में ही नजर आए है फिल्म शोले में सामबा का किरदार निभाकर मेक मोहन ने प्रसिद्धी हासिल की थी गौर तलब है कि वेह जानी मानी एक ट्रेसर वीना टंडन के मामा थे मैक मोहन का असली नाम मोहन माखी जानी है उनके पिता भारत में ब्रिटिश आर्मी में करनल थे मैक मोहन को बचपन से ही क्रिकेट का शौक था और वे क्रिकेटर बनना चाहते थे साल 1940 में उनके पिता का ट्रांसफ़क कराची से लखनव हो गया फिर मैक मोहन की शुरुआती पढ़ाई लखनव में ही हुई एक इंटर्व्यू में मैक मोहन ने बताया था कि उन्होंने उत्तर प्रदेश की क्रिकेट टीम के लिए भी खेला था फिर एक वक्त ऐसा भी आया जब उन्होंने तकर लिया कि अब उन्हें क्रिकेटर बनना ही है उन दिनों क्रिकेट की अच्छी ट्रेनिंग सिर्फ मुंबई में दी जाती थी जिसके बाद वेहर साल 1952 में मुंबई आ गए लेकिन मुंबई आने के बाद उन्होंने जब रंग मंच को देखा तो उनकी इसमें रुची जागी मशूर गीतकार कैफी आजमी की पतनी शौकत कैफी जो की आई पकी सदस्य थी एक स्टेज ड्रामा डायरेक्ट कर रही थी जिसका नाम था एलेक्शन का टिकट उसके लिए उन्हें एक दुबले पतले लेकिन साफ बोलने वाले शक्स की जरूरत थी मैक मोहन के किसी दोस्त ने उन्हें इसके बारे में बताया उन्हें पैसों की जरूरत थी लिहाजा सिर्फ थोड़े बहुत पैसे कमाने के लिए उन्होंने शौकत कैफी सेन नाटक में काम मांगने के लिए मुलकात की और यहीं से मैक मोहन का एक्टिंग करियर शुरू हो गया मैक मोहन ने साल 1964 में फिल्म हकीकत से अपने करियर की शुरूआत की थी अपने 46 साल के करियर में 175 फिल्मों में उन्होंने काम किया उन्हें अपने दौर के सभी बड़े फिल्म डायरेटर्स ने काम दिया डौन, कर्ज, सत्य पे सत्य, काला पथर, रभूचक कर, शान और शोले जैसी फिल्मों में उनका काम बेहद सराहा गया उन्होंने अमिताब बच्चन के साथ काफी फिल्मों में काम किया नवंबर 2010 में जब मैक मोहन अती थे तुम कब डाओगे की शूटिंग कर रहे थे तो उनकी तबियत खराब हुई तभी उन्हें मुंबई के कोकिला बेंदीरू भाई अमबानी अस्पताल में दाखिल किया गया जहां टॉक्टरों ने बताया की उनके फेपड़ों में ट्यूमर है इसके बाद उनका लंबा इलाज चला लेकिन उनकी तबियत लगातार बिगरती चली गए एक साल बाद ही 10 माई 2010 को मैक मोहन हमेशा के लिए दुनिया को अलविदा कह गए वह अपने पीछे पतनी मिन्नी, दो बेटिया मंजरी वविन्ती और एक बेटा विकरांत छोड़ गए मैक मोहन की मौत पर अमिताब बच्चन ने अपने ब्लॉग पर दुख जदाते हुए लिखा यह बताते हुए दुख हो रहा है कि मैक मोहन इस दुनिया में नहीं रहे वह कुमल घृदय वाली आत्मा थे, वह सभी का बहुत ध्यान रखने वाले वियत्ती थे अमिताब ने कहा कि उन्हें कई वच्चों से याद किया जाएगा लेकिन शायद उनका संदर्भ हमेशा शोले के सामभाव के रूप में दिया जाएगा